हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel Technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video में हम yono sbi Me Upi Pin बनाना सीखेंगे। Guys agar aap janna chahte hain ki yono sbi Me Upi Pin kaise banaye ya phir yono sbi me bhim upi pin kaise banaye ya phir agar aap janna chahte hain ki yono sbi Me Upi pin set kaise kare to aaj ka ye video aapke liye kafi helpful hoga. तो Guys yono sbi Me Upi Pin बनाने से पहले आपको yono sbi में UPI ID create करना होता है। तो Guys agar आपको पता नहीं है कि यूपीआई आईडी कैसे क्रिएट किया जाता है तो Guys वो वीडियो हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वह वीडियो देख सकते हैं और जान सकते हैं कि yono sbi में यूपीआई आईडी कैसे बनाया जाता है। और यूपीआई आईडी बनाने के बाद आपको यूपीआई पिन सेट करना होता है। तो यूपीआई पिन सेट करने के लिए सबसे पहले आपको yono sbi का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। yono sbi का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है लॉगिन, तो यहाँ पर आपको लॉगिन में क्लिक कर लेना है। जैसे आप लॉगिन में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है एम पिन। तो Guys यहाँ पर आप एम पिन डालकर इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हैं। और Guys agar आपको एम पिन याद नहीं है तो यहाँ पर आप यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू भी इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हैं। तो Guys यहाँ पर हम एम पिन के थ्रू इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो लेते हैं। एप्लीकेशन में लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है योनो पे। तो Guys यहाँ पर आपको योनो पे में क्लिक कर देना है। जैसे आप योनो पे में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है भीम यूपीआई। तो Guys यहाँ पर आपको भीम यूपीआई में क्लिक कर देना है। जैसे आप भीम यूपीआई में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है मैनेज। तो Guys yono sbi में यूपीआई पिन बनाने के लिए यहाँ पर आपको मैनेज में क्लिक कर देना है। जैसे आप मैनेज में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys जो आप यूपीआई आईडी बनाए हैं वह यूपीआई आईडी यहाँ पर आपको ऊपर में शो होंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे अपना अकाउंट शो होंगे और यहाँ पर आपको एक एरो का निशान मिलेगा। तो Guys यहाँ पर आपको इस एरो के निशान में क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेट पिन। तो Guys यहाँ पर आपको सेट पिन में क्लिक कर देना है।
जैसे आप सेट पिन में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर का लास्ट चार डिजिट शो होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आईएफएससी कोड दिखाई पड़ेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको एक बार देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर कार्ड सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। तो गाइज यहाँ पर एक कार्ड है मैस्ट्रो और दूसरा है मास्टर अब्लिक वीजा अब्लिक रुपे। तो गाइज यहाँ पर आपका कार्ड जिस भी टाइप का है वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज मेरा जो कार्ड है वह वीजा है, इसलिए यहाँ पर हम इससे सिलेक्ट कर लिए हैं। कार्ड का टाइप सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे है last six digits of ATM या फिर डेबिट कार्ड। तो गाइज आपके एटीएम कार्ड का जो लास्ट सिक्स डिजिट है, यानी कि एटीएम कार्ड में जो सोलह डिजिट का अंक होता है, तो लास्ट तरफ जो सिक्स डिजिट है वह आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। तो गाइज यहाँ पर हम एटीएम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट इंटर कर लेते हैं। लास्ट सिक्स डिजिट इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक्सपायरी इंटर करने का ऑप्शन है, यानी कि आपके एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट क्या है वह यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। तो गाइज ये एक्सपायरी डेट भी आपको आपके एटीएम कार्ड में ही मिलेगा। एक्सपायरी डेट इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा। और जैसे यहाँ पर आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। और गाइज कभी कभार यहाँ पर ओटीपी जो है ऑटोमेटिक डिडक्ट भी कर लेता है। तो अगर आपके मोबाइल में ओटीपी ऑटोमेटिक डिडक्ट नहीं कर पाता है तो यहाँ पर आपको ओटीपी जो है मैनुअली फिल कर लेना है। और ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर जो एक चेक मार्क का ऑप्शन है तो यहाँ पर आपको चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन आता है set six digit UPI pin. तो गाइज अब आप यूपीआई पिन क्या रखना चाहते हैं, यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट का एक पिन सेट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर आपको पिन जो है बहुत ही ध्यानपूर्वक सेट करना है, क्योंकि आप उसी पिन के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग पिन सेट कर लेना है। यहाँ पर सिक्स डिजिट का पिन डालने के बाद यहाँ पर आपका एक चेक मार्क का ऑप्शन है। तो गाइज यहाँ पर आपको चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे आप चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन आएगा confirm six digit UPI pin. तो गाइज आपने पहले अभी जो सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन डाला था वही यूपीआई पिन यहाँ पर आपको कंफर्म करने के लिए डालना है। Confirm six digit UPI pin enter करने के बाद यहाँ पर आपका एक चेक मार्क का ऑप्शन है। तो गाइज यहाँ पर आपको चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे आप चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा।
तो जैसे यहाँ पर आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी आ गया you have successfully set UPI pin, यानी कि यहाँ पर मेरा जो यूपीआई पिन है वह सक्सेसफुली सेट हो चुका है। तो गाइज अब आपको यहाँ पर ओके में क्लिक कर देना है। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से yono sbi Me Upi pin set कर सकते हैं। तो गाइज I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोज पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।